Hello friends, welcome to life at AMU। तो इस वीडियो में मैं आपको AMU के हॉस्टल्स के बारे में बताने वाला हूं। AMU के हॉस्टल की फैसिलिटीज, मतलब आपको हॉस्टल कैसे मिलता है या फीस क्या रहती है। तो बहुत ही स्टूडेंट पूछते हैं मतलब AMU की लाइफ कैसी है, हॉस्टल्स में, हॉस्टल में रहते कैसे हैं और क्या है, कैसे होगा, या हॉस्टल मिल जाएगा नहीं मिलेगा, या किस कोर्स में मिलता है। तो इस वीडियो में मैं आपको सब बातें क्लियर कर दूंगा, कोई आपका कंफ्यूजन नहीं रहेगा। आपका कोशिश करूंगा मैं सब चीज़ बताने की, तो वीडियो को पूरा देखिएगा इसलिए, ताकि आपको सब चीज़ पता चले। और बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, आपको पता चल सकती है जो आपको एडमिशन से पहले ही पता चल जाएंगी, जो लोगों को बाद में पता चलती हैं या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं हॉस्टल के चक्कर में, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। तो इस वीडियो में मैं सब बात बता दूंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सारी नोटिफिकेशन या जितनी मैं वीडियो डालूं आप तक आ जाए कि क्या डाल रहे हैं, क्या कंटेंट है AMU के बारे में, दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। बहुत सी मैं बातें, अच्छी अच्छी बातें बताते रहता हूँ, मतलब एडमिशन से पहले की, जो आपको ताकि एडमिशन के बाद कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं AMU में हॉस्टल से मिलता है नहीं, कैसे मिलता है। तो जैसे आप जानते हैं जामिया हो गया या आपकी और यूनिवर्सिटीज़ हो गई, तो JNU, DU, इनमें बहुत ही मुश्किल से हॉस्टल मिलते हैं या फिर आपका डिस्टेंस वाइज होता है। तो AMU में इनके हिसाब से बहुत बेटर फैसिलिटीज़ हैं हॉस्टल के बारे में, आसानी से मिल जाता है, मतलब उनके मुकाबले में फैसिलिटीज़ अंदर की तो सबकी यूनिवर्सिटीज़ की अपनी अपनी होती है, लेकिन AMU में मिलने की फैसिलिटी की या ज़्यादा हॉस्टल तो सीट्स वगैरह ज़्यादा हैं। तो कैसे मिलता है, आप जैसे एडमिशन लिए तो स्कूल्स में तो मोस्टली स्कूल्स मैंने बता रखे हैं कुछ वीडियोस में, किसी स्कूल में हॉस्टल है किसी स्कूल में नहीं है। तो स्कूल के ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, वो तो स्कूल्स का पार्ट अलग ही कर देते हैं, तो उसमें बता दिया था मैंने किस स्कूल में है, क्योंकि कुछ स्कूल्स में है कुछ में नहीं है। तो अगर आपको स्कूल्स के बारे में जानना है तो उन वीडियो को देख लीजिएगा। और वैसे ये भी आप देख सकते हैं कि आगे फर्दर के लिए आपको काम आए या नॉलेज के लिए रख सकते हैं। तो बैचलर में आते हैं जैसे BA, BSc, BCom और बहुत से कोर्सेज हैं, तो बीटेक वगैरह। अब वहाँ पर आपका एडमिशन हो गया। अब उसमें ऐसा होता है कि हर कोर्सेज के मोस्टली अलग अलग हॉस्टल्स होते हैं। जैसे इंजीनियरिंग के भी दो हॉस्टल्स हैं, एक है नदीम तरीम और एक है सुलेमान। तो दो हॉस्टल्स हैं इंजीनियरिंग के, तो इनमें से मिल जाता है कोई भी। तो अब इंजीनियरिंग के जैसे ये हॉस्टल्स मिल गए, अब इनमें जैसे एडमिशन हुआ तो आपको हॉस्टल, आपको हॉल अलॉट हो जाता है।
आपको हॉल अलॉट हो जाता है, लेकिन रूम एकदम नहीं मिलता। अभी मैं अब इंजीनियरिंग का नहीं बता रहा हूँ, सब कोर्सेज का बता रहा हूँ, बैचलर्स का मतलब बीए, आपका बीकॉम, सभी बीएससी वगैरह। तो अब हॉस्टल कब मिलता है? अब हॉस्टल में वैकेंसीज कम रहती हैं, मतलब अब पीएचडी वाले स्टूडेंट्स जो होते हैं उनका दिसंबर तक आपका पूरा कंप्लीट होता है या जनवरी भी हो जाता है कभी, वो आपका हर सेशन अलग अलग रहता है। तो पीएचडी वाले या मास्टर्स वाले जब खाली करेंगे तब मास्टर्स वाले पीएचडी के लिए प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, पीएचडी वाले पहले के होते हैं जिनकी कंप्लीट होनी होती है, तो अब उनकी सीट्स बीच में वैकेंट हो जाती है, मतलब बीच में कभी भी वो छोड़ कर जाते हैं जब उनका कंप्लीट होता है, तब उन्हें बैचलर वालों की वेटिंग्स होती हैं, वेटिंग्स वो क्लियर हो जाती हैं, तो उनका हॉल अलॉट हो जाता है। मतलब फ्रेशर्स अगर आ रहे हैं AMU में बैचलर्स में, तो उन्हें मुश्किल, बहुत ही मुश्किल मिलता है, चाहे वो कितनी ही दूर से हैं या कितने ही करीब से। तो 20-30 किलोमीटर के अंडर में होता है तो उसे तो बहुत ही मुश्किल मिलता है, उसे हॉस्टल नहीं मिलता, मतलब 20-30 किलोमीटर से ज़्यादा ही होना चाहिए तो उन्हें मिलता है, अलॉट होता है हॉल। तो हॉल अलॉट होने के बाद फिर आपको रूम मिलता है, और फिर रूम आपको एकदम नहीं मिलता, मैंने बता ही दिया, बहुत सारी वेटिंग्स चल रही होती हैं। मोस्टली एवरेज जो मैं बता रहा हूँ, ज़्यादातर हॉल के जो हैं वो एक साल में ही मिलता है, मतलब जो फ्रेशर्स आते हैं बैचलर में उन्हें एक साल बाद मिलता है, मतलब फर्स्ट ईयर कंप्लीट जब हो जाता है तो सेकेंड ईयर में मिलता है। अब ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, अब सॉल्यूशन मैं बता देता हूँ होता कैसे है। अब जो फर्स्ट ईयर में उन्हें तो अलीगढ़ के बारे में कुछ नहीं पता, और उन्हें ऐसा भी नहीं पता था रूम मिलेगा नहीं मिलेगा, वो इसी तैयारी में आता है हमें रूम मिल जाएगा हम आराम से रहेंगे। लेकिन अब करना क्या है कि आप वहाँ आ गए, आपका एडमिशन हो गया और आपको रूम नहीं मिला, आप सोचेंगे हम रहेंगे कहाँ या हम परेशान हो जाएंगे। तो मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूँ कि क्या करना है। तो मोस्टली ऐसा होता है, लड़के वहाँ पर कुछ बाहर रूम्स बने हुए हैं, उनका रूम्स का आपका फीस ऐसी होती है 1000 या 1500 होती है। 1000-1500 पे आपको आसानी से रूम मिल जाते हैं, उसमें शेयरिंग 3-4 लोग रहते हैं तो आसानी से मिल जाते हैं, उसमें सब फैसिलिटीज़ वगैरह भी देते हैं। लेकिन खाने के टिफ़िन लगते हैं, टिफ़िन भी 1500 से प्लस ही रहते हैं, तो टिफ़िन रूम पर ही आ जाता है आपका। अब अगर आपको रूम में ऐसे नहीं रहना तो सीनियर्स भी वहाँ के मतलब बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं, मतलब आप किसी भी सीनियर को कांटेक्ट कर सकते हैं और वहाँ के किसी भी अगर आप जानते हैं तो वो आपको कहीं पर शेयर करा के रख देता है। मतलब किसी सीनियर के पास अगर रूम है तो वो अपनी शेयरिंग से बेड पे कुछ शेयर करके आपको रख लेगा, बहुत एडजस्टमेंट कर लेते हैं। मतलब सीनियर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर वहाँ एडमिशन हो गया, आपको वहाँ ऑफिस में है और आपका प्रोसेस चल रहा है, अब वहाँ पे कोई आपको सीनियर मिला तो उनसे बात कर लीजिए, भाई हमें ऐसे नहीं मिला, आप उनसे बात कर सकते हैं, वो आपकी ज़रूर हेल्प करेगा। और अब फीस वगैरह की बात करते हैं, AMU hostels की फ़ीस कितनी है, तो मोस्टली फ़ीस 3000 के अप्रोक्स होती है। और आपकी क्या बोलते हैं बैचलर्स वगैरह में हॉस्टल फ़ी इंक्लूड होकर ही आपकी फ़ी होती है। मतलब जब आप एडमिशन कराएंगे, अगर आपने हॉस्टल के लिए अप्लाई कर रखा है तो उसमें आपकी फ़ीस इंक्लूड हो जाएगी। आपके वही 3000 3500 के अप्रोक्स आपकी फ़ीस रहती है, वो आपकी इंक्लूड होकर हो जाती है। और खाने की फ़ीस भी उसी में, उस खाने की फ़ीस उसमें नहीं होती, खाने की फ़ीस अलग से पर मंथ होती है। पर मंथ के बेस पे किसी हॉल का है 1000, किसी का 1200, तो अलग अलग है। मतलब हॉल्स का ऐसा ही 1000 और 1500 के बीच में ही आपका खाने पर मंथ रहता है। तो आपका हॉस्टल फैसिलिटीज़ बहुत ही सस्ती है, मतलब आपका वहाँ खर्चा बिल्कुल बहुत कम होगा। और जो 3000 मैं बता रहा हूँ वो पूरे साल की है, एक महीने की नहीं। बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, महीने की पूरे साल की आपका 3000 आप समझ सकते हैं, मतलब बिल्कुल ना के बराबर। और आपकी जो यूनिवर्सिटी की फीस है वो भी बहुत कम ही है, तो उसके बारे में मैं बता दूंगा, कुछ वीडियो बनाऊंगा, उस पूरा डिटेल में बता दूंगा आपका कॉलेज वगैरह के लाइफ के वगैरह में बारे में। तो आपका हॉस्टल फैसिलिटीज़ वहाँ पर बहुत अच्छी है, आपको खाना मिलता है टाइम से, और रहने के लिए आपका रूम है, 3 लोग शेयर में रहते हैं, किसी हॉल में 4 रहते हैं, और सीनियर होने के बाद फिर आपके 2 सीटर वगैरह मिल जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो बिल्कुल अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर कोई भी बात और आपको पूछनी हो तो बहुत सारी दिमाग में क्वेश्चन आते ही रहते हैं, किसी के दिमाग में कुछ क्वेश्चन आता है, किसी के कुछ आता है, मेरे भी कुछ बात रह ही गई होगी। मैंने कोशिश की है कि सारी बात आपको बता दूंगा, सब चीज़ इकट्ठी करके मैंने कोशिश की सारी इन्फॉर्मेशन आपको बताने की, लेकिन बाय चांस फिर भी कुछ छूट जाता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, या फिर इंस्टा आईडी है मेरी, इंस्टा आईडी पे आप फॉलो कर लीजिए मुझे और वहाँ पर मैसेज कर दीजिए। वहाँ पर आप मैं स्टेटस वगैरह लगा के बता देता रहता हूँ, वैसे कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करता रहता हूँ, तो इसलिए वहाँ फॉलो कर लीजिए मुझे। आप तो टाइम के टाइम पे आपको इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहेगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि और आगे कुछ हेल्पफुल वीडियो बनाओ तो आप तक एकदम पहुंच जाए, मतलब वीडियो बनाओ और आपको दिख जाए हाँ मैंने ये वीडियो बनाई है, आपसे कुछ मिस ना हो, मतलब कुछ इम्पोर्टेंट मैं बताऊंगा। तो ऐसा नहीं है कि एक वीडियो हर किसी कोई कंटेंट मतलब सबके लिए हो। ये AMU की वीडियो है, AMU के हॉस्टल्स के बारे में बताया, कोई AMU में इंटरेस्टेड ना हो तो और चैनल पे दूसरी वीडियोस हो उनमें इंटरेस्टेड हो, तो ऐसा हो सकता है कुछ वीडियो में तुम इंटरेस्टेड ना हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कुछ ना कुछ इंफॉर्मेटिव आता ही रहता है। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और वीडियो देखने के लिए thank you.